चलिए, तो हमने देख लिया कि लिस्ट से कैसे बनाते हैं डेटा फ्रेम को, series से कैसे बनाते हैं। हम चलते हैं डिक्शनरीज से हम कैसे डेटा फ्रेम को बनाते हैं। तो बेसिकली डिक्शनरीज क्या होता है आपका ऑलरेडी यू नो हम कर्ली ब्रेसेस में पास करते हैं, तो उसको किस तरीके से देखते हैं। तो import pandas as P D, ठीक है। अब उसके बाद मैं एक ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ जिसको मैं डिक्ट वन कह रहा हूँ, ठीक है, डिक्शनरी कह रहा हूँ, एक ऑब्जेक्ट जिसमें मैं क्या कर रहा हूँ कि एक, एक सिंगल मैं डिक्शनरी बनाऊंगा, उसका यूज़ करूँगा। अगले एग्जाम्पल में अपन मल्टीपल डिक्शनरीज बनाएंगे, ठीक है। तो मैं किस तरीके से बना सकता हूँ भैया, हाँ भाई, तो अब ऐसे हम मैं कोई भी नेम पास कर देता हूँ, ठीक है, जिसके बाद हमारे को क्या है वैल्यूज़ पास करनी है। तो लेट्स से हम इसमें नाम पास कर देते हैं ए बी कॉमा सी। अब मैं उसमें क्या करता हूँ, इंग्लिश के मार्क्स स्टोर करता हूँ, ठीक है, किसके, इंग्लिश के मार्क्स स्टोर करता हूँ, इंग्लिश, और मैं यहाँ पर जो है आपके एक अरे के अंदर या फिर आप लिस्ट कहें जो भी कहें, उसमें मैं मार्क्स जो है वो पास कर देता हूँ। उसके बाद मैं एक और बनाता हूँ जिसमें मैं मैथ्स के वैल्यूज जो है वो पास कर देता हूँ, ठीक है। तो फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, एक डी एफ का ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ, यानी कि डेटा फ्रेम का ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ, P D dot data frame. अब मैं इसके अंदर डिक्ट को पास कर दूंगा, ठीक है। अब हम इसको प्रिंट करके देखते हैं कैसे होता है, फिर इस पर डिस्कशन करते हैं। डी एफ मैं इसको रन कराता हूँ। तो देखो क्या हुआ कि हमने एक डिक्शनरी बनाई इस तरीके से जो कि आपके करली ब्रेसेस के अंदर है, ठीक है। उसमें मैंने कॉलम की वैल्यू इस तरीके से डिफाइन करी है, नेम, इंग्लिश और मैथ्स। फिर मैंने ये अरे के अंदर उनकी जो है वैल्यूज़ को पास कर दिया है, A B C ten twenty thirty forty fifty. अब ये डेटा फ्रेम के अंदर जब कन्वर्ट हुआ तो वो गया नेम के इंडेक्स ज़ीरो पे, क्या मिला उसको, ए मिला, उसने यहाँ पर प्रिंट कर दिया। अब उसको इंग्लिश पे गया वो और जीरोथ इंडेक्स पे देखा उसने टेन, तो उसने यहाँ पर टेन प्रिंट कर दिया, जिसका नाम रखा उसने इंग्लिश कॉलम। फिर वो गया मैथ्स कॉलम पे, इधर मैथ्स कॉलम पे गया, उसने देखा जीरोथ इंडेक्स पे कौन है, फोर्टी है, तो उसने यहाँ पर प्रिंट कर दिया, ठीक है। तो ए का वैल्यू क्या क्या हो सकता है, ए और इसका जीरोथ इंडेक्स, इसका जीरोथ इंडेक्स टेन और फोर्टी। सी का क्या वैल्यू होना चाहिए यहाँ पर, index thirty, index, index two, index two, यानी कि थर्टी और सिक्सटी, थर्टी और सिक्सटी। तो इस तरीके से हम जो है सिंगल डिक्शनरी का यूज़ करके भी डेटा फ्रेम को बना सकते हैं। अब यार आप कहें कि यार सर यहाँ पे ज़ीरो और वन टू समझ में नहीं आ रहा, इसको थोड़ा नामकरण कीजिए इसका। तो इंडेक्स इज इक्वल्स टू ऐसे एरे के अंदर जब हम वैल्यू को पास करते हैं S number one comma S number two comma S number three. तो इस तरीके से जो हम इंडेक्स को एक्सप्लिसिटली जो है डिक्लेयर भी कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पर क्या आ गया, S number one, S number two, S number three, और नेम क्या आ गया अपना, ये वाले नाम आ गए, ये वाले नाम आ गए और वैल्यूज आ गई उसकी इंग्लिश और मैथ्स के अंदर, रोज और कॉलम्स के अंदर, एज सिंपल एज that. बात आ गई समझ में? चलिए यार सर, मैं सिंगल डिक्शनरी नहीं, मेरे को तो मल्टीपल डिक्शनरी यूज़ करनी है, ले भाई तू वो भी कर ले। तो यहाँ पर मैं एक और ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ, डिश इज इक्वल्स टू, और हम मैं एक एरे के अंदर जो है वैल्यूज़ को पास करूँगा। तो अब मेरे को क्या करना है, अब मेरे को पास करनी है ऐसे करके वैल्यू। तो ए के मार्क्स कितने आए, टेन कॉमा बी के मार्क्स कितने आए, ए का मार्क्स आया टेन और बी का मार्क्स कितना आया, ट्वेंटी आया। तो मैं यहाँ पर ट्वेंटी पास कर देता हूँ, कॉमा सी, सी के कितने मार्क्स आए, थर्टी, तो मैं यहाँ पर थर्टी जो है वो पास कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं एक और ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ डिक्शनरी का, जिसके अंदर मैं सेम ऐसी ही वैल्यूज़ पास करूँगा, बस उसके जो है ना नंबर वो चेंज कर दूँगा। तो यहाँ पर कितना आया इसका, फोर्टी आया, तो मैं यहाँ पर फोर्टी पास कर देता हूँ, यहाँ फिफ्टी पास कर देता हूँ और यहाँ सिक्सटी पास कर देता हूँ। अब जो है मैं डिक्ट को प्रिंट करने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने क्या किया है, वहाँ पर अपन क्या कर रहे थे, ऐसे एक ऑब्जेक्ट में अंदर सारे नाम पास कर दिए, एक के अंदर सारे इंग्लिश के मार्क्स पास कर दिए, एक के अंदर सारे मैथ्स के पास कर दिए। लेकिन अपन ने यहाँ क्या किया है कि यहाँ पर सारे इंग्लिश के मार्क्स अपन ने नाम के साथ जो है डिफाइन करें, इधर अपन ने नाम के साथ जो है मैथ्स के मार्क्स जो है वो डिफाइन कर दिए हैं, ठीक है। अब मैं डिक्ट को प्रिंट कराने की कोशिश करता हूँ, देखते हैं किस तरीके से प्रिंट होता है ये, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या हुआ, इसने भैया ए पे गया, इसने देखो ए के मार्क्स टेन और फोर्टी प्रिंट कर दिया, यहाँ पर टेन और फोर्टी प्रिंट कर दिया है, और यहाँ पर ट्वेंटी और फिफ्टी प्रिंट कर दिया है, ठीक है। तो हम यहाँ पर डिफाइन कर रहे हैं भाई वैल्यू, बी की वैल्यू ये है, बी की वैल्यू ये है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है हम मल्टीपल डिक्शनरी का यूज़ करके भी डेटा फ्रेम को बना सकते हैं। अब मेरे को इंडेक्स अगर पास करना हो तो मैं कैसे पास करूँगा, इंग्लिश कॉमा मैथ्स। अब देखो कितना क्लियर पिक्चर जो है डिफाइन होगी रोज और कॉलम्स के अंदर। देखो इंग्लिश के मार्क्स ए के कितना है, दस आए, इंग्लिश के मार्क्स बी के कितना है, बीस आए, इंग्लिश के मार्क्स सी के कितना है, तीस आए। इस तरीके से जो है हम यूज़ करके मल्टीपल डिक्शनरी का डेटा फ्रेम बना सकते हैं, ठीक है। तो आ, हमने देख लिया कि यार लिस्ट से किस तरीके से बनाते हैं, series से, डिक्शनरी से, ठीक है। तो आने वाले लेक्चर में हम कुछ और ऐसे ही प्रैक्टिकल सिचुएशंस के ऊपर हम डेटा फ्रेम्स के ऊपर बात करेंगे। तो यार अगर लाइक शेयर नहीं किया है, सब्सक्राइब कर नहीं किया है तो यार कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, stay home, stay safe.